आप देख रहे हैं Technical Teacher, मैं हूं Lakhan sharma। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है video का फ़ोटो को रिसाइज़ करना, फ़ोटो को एक निर्धारित केबी में कन्वर्ट करना। अगर आपको कोई फॉर्म भरना है जिसमें कि आपको फ़ोटो और आपके signature अपलोड करना है, किसी बच्चे का कोई फॉर्म भरना है उसमें आपको signature और फ़ोटो अपलोड करना है, तो किस तरीके से हम mobile के माध्यम से अपनी फ़ोटो को रिसाइज़ कर सकते हैं, फ़ोटो को निर्धारित केबी में, जिस केबी में हमसे फ़ोटो का साइज़ मांगा जाता है अपलोड करने के, उस निर्धारित केबी को आप किस तरीके से बहुत ही आसान प्रक्रिया से अपलोड कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, वो भी बहुत ही कम समय में, एक मिनट से भी कम समय आपको इस प्रक्रिया को लगेगा। इसलिए आप इस video को पूरा देखें, स्किप नहीं करें। आप इस video को देखने के बाद में खुद अपने mobile से किसी भी फ़ोटो को किसी भी साइज़ में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलते हैं, प्रोसेस करते हैं किस तरीके से हमें ये काम करना है। Photo signature के साइज़ को मनचाहे साइज़ में कन्वर्ट करने के लिए, उनके साइज़ को एक फ़िक्स केबी में कन्वर्ट करने के लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद में आपको सर्च बॉक्स जो आपको सबसे ऊपर दिखाई देगा, इसमें सर्च बॉक्स में लिखना आपको QreduceLite। QreduceLite आप जैसे ही लिखेंगे आपके नीचे आ जाएगा लिखा हुआ, आपको इसको ओपन करना है QreduceLite को। अब आपके सामने आप इस लोगो को ध्यान रखना कि आपको जो ये लोगो दिखाई दे रहा है QreduceLite app का, इसको इसी ऐप को आपको इंस्टॉल करना है। ये आप एक बार इस लोगो को अच्छे तरीके से देख लें। अभी मैंने इसको इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए मेरे सामने यहाँ ओपन लिखा आ रहा है, आपको यहाँ इंस्टॉल लिखा आएगा, इसलिए आपको यहाँ इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपका ऐप इंस्टॉल होगा आपको उसको ओपन कर देना है। आप ओपन करेंगे तो ओपन करने के बाद में ऐप को और आपको ये इंटरफेस दिखाई देगा। इस इंटरफेस में आपके सामने दो ऑप्शन होंगे, एक होगा इसमें लेफ्ट में थ्री डॉट और एक होगा चूज फोटो। आपको ये चूज फोटो जो है ये अपने गैलरी में से अगर कोई फ़ोटो सेलेक्ट करनी है तो उसके लिए है। अगर आपको अपना कोई कैमरे से डायरेक्ट कोई फ़ोटो क्लिक करनी है तो उसके लिए आपके थ्री डॉट है और इसमें बहुत सारे ऑप्शन और भी हैं आपके सामने। तो सबसे पहले गैलरी से हम फ़ोटो ले लेते हैं चूज फोटो से। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके गैलरी आपको ओपन करनी है। गैलरी ओपन करने के बाद में अब यहाँ से आप किसी भी फ़ोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं जिसकी साइज़ आपको कम करनी है और एक निर्धारित केबी में करनी है, वो आप अपने यहाँ से कोई सी भी फ़ोटो को आप चूज़ कर सकते हैं। मैं ये फ़ोटो ले लेता हूँ। मैंने ये मेरी फ़ोटो ले ली है। अब इस फ़ोटो का एक्चुअल जो साइज़ है वो आपके सामने लिखा आ रहा है 86 के बी का है। अब इस फ़ोटो को आपको कितनी केबी में करना है वो आप यहाँ नीचे रिड्यूस टू फाइल साइज़ आ रहा है, यहाँ आपके जो रेड कर्सर क्लिक हो रहा है इस पर आपको जो एक स्पेसिफिक साइज़ आपको फ़ोटो की चाहिए होगी तो आपको यहाँ केबी भर देना है। मिनिमम आपको 20 केबी फ़ोटो से कम ये नहीं करेगा तो आपको यहाँ 20 केबी भर देना है।
बीस करके और आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे, अगर आपके फाइल की साइज़ छोटी है, अगर आपकी फ़ोटो एमबी से कम में है तो वो तुरंत रिड्यूस हो जाएगी। अगर आपकी फ़ोटो दो एमबी में, पाँच एमबी में, दस एमबी में जितनी बड़ी फ़ोटो होगी उसको रिड्यूस होने में थोड़ा समय लगेगा। जैसे ही मैंने स्टार्ट पे क्लिक किया है, मेरी फ़ोटो छियासी के बी से और नीचे उन्नीस पॉइंट नवासी के बी में कन्वर्ट हो गई है। कन्वर्ट होने के बाद में ये आपकी गैलरी में सेव भी हो जाएगी। उसकी भी सबसे बड़ी खास बात यह है कि आपको जितने केबी में फ़ोटो की ज़रूरत है, अगर आपको 50 केबी में फ़ोटो चाहिए तो आपके 50 केबी में आप उसको कर सकते हैं। अगर आपको 100 केबी में चाहिए तो आप उसको 100 केबी में कर सकते हैं। जितनी केबी में आपको फ़ोटो का कन्वर्ट करना है वो आप निर्धारित केबी में इस ऐप के माध्यम से कर सकते हैं। इस ऐप का लिंक अगर आपको चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। उस लिंक पे क्लिक करके आप सीधा ओपन कर सकते हैं, या फिर आप अपने प्ले स्टोर में QreduceLite app सर्च करके वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन से आप चाहें जो ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं।